Welcome to sociology classes. मैं हूं आपका दोस्त Shibu. आज हम डिस्कस करने वाले हैं Hypothesis के बारे में। जब भी हम कोई रिसर्च कंडक्ट करते हैं तब Hypothesis का इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा होता है। अब ये Hypothesis के रिलेटेड जो भी चीज़ें हैं हमारे लिए रिसर्च के टाइम पे जो भी ज़रूरत पड़ती है, ये सारे चीज़ें आज के क्लास में देखने वाले हैं। हम देखेंगे characteristics of hypothesis, different steps of hypothesis testing और Hypothesis में जो दो वेरिएबल्स हम यूज़ करते हैं, dependent variable and independent variable, ये क्या है ये जानेंगे। फिर देखेंगे Null and Alternative Hypothesis और आखिर में type 1 and type 2 errors. यानी कि जब हम Hypothesis को टेस्ट करते हैं वहाँ पर जो भी दिक्कतें आती है या फिर जो भी गलतियां हम करते हैं उस गलतियों को भी हम समझने की कोशिश करेंगे। अगर आप मेरे क्लासेस में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि यहाँ पर आपको बहुत सारे एडुकेशनल वीडियोस मिलने वाले हैं। यहाँ पर बहुत सारे प्लेलिस्ट हैं, आप लोगों को चीज़ें ढूंढने में बहुत आसानी होगी। तो चलिए आज का ये जो क्लास है ये हम शुरू करते हैं। हम पहले देखते हैं कि Hypothesis बेसिकली होता क्या है। ये एक टेंटेटिव स्टेटमेंट या फिर एक टेंटेटिव एक्सप्लेनेशन है, यानी कि हम जब भी कोई रिसर्च कंडक्ट करते हैं हम पहले से ही एक अनुमान कर लेते हैं कि हमारा रिसर्च का रिजल्ट क्या होगा। इसी अनुमान को कहा जाता है Hypothesis. यहाँ पर हम एक पॉसिबल रिलेशनशिप दिखाने की कोशिश करते हैं हमारे वेरिएबल्स के बीच में, यानी कि हमारे पास जो दो वेरिएबल्स होते हैं डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स के बीच में हम एक रिलेशनशिप एस्टेब्लिश करने की कोशिश करते हैं। और ये जो Hypothesis होता है ये बेसिकली टेस्टेबल होता है और वेरीफाइबल होता है, यानी कि इसको हम टेस्ट भी कर सकते हैं, वेरीफाई भी कर सकते हैं। इस वजह से हम जब भी कोई रिसर्च कंडक्ट करते हैं हमारे लिए Hypothesis बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर हमारा Hypothesis सही रहा तो हमारा रिसर्च स्मूथली चलेगा। अगर हमारा Hypothesis पहले से ही एक गलत तरीके का Hypothesis हुआ तो हमारा रिसर्च कंडक्ट करने में हमें बहुत ज़्यादा दिक्कत आ सकती है और जो आखिर में रिजल्ट आएगा वो भी सही नहीं आएगा। अब एक अच्छे Hypothesis का कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं। Hypothesis should be clear and precise, यानी कि जो भी हम Hypothesis लेंगे ये बहुत ही क्लियर होना चाहिए, ये अच्छी तरीके से एक्सप्लेन्ड होना चाहिए कि हम क्या करने वाले हैं। इसको टेस्ट करना चाहिए, यानी कि ये टेस्टेबल होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि हम एक Hypothesis पकड़ लिए हैं जो जिसको हम टेस्ट ही नहीं कर सकते हैं, जिसको हम मैनिपुलेट करके समझने की ही कोशिश ना कर सके। इस वजह से Hypothesis हमेशा टेस्टेबल होना चाहिए। और ये जो Hypothesis है ये हमें एक रिलेशनशिप समझाना चाहिए वेरिएबल्स के बीच में, यानी कि हमारा जो डिपेंडेंट वेरिएबल और इंडिपेंडेंट वेरिएबल है इसके बीच में जो रिलेशनशिप है ये हमें समझाना चाहिए।
Hypothesis ऐसा नहीं है कि बहुत <clears throat> बड़ा हो, Hypothesis एक छोटा होना चाहिए, ये एक क्लियर होना चाहिए, साथ साथ ये स्पेसिफिक होना चाहिए कि ये हम क्या चीज़ करने वाले हैं, ये हमें पहले से ही स्पेसिफिक हो। और हमने जो भी रिसर्च के रिगार्डिंग जो भी चीज़ें हम करने वाले हैं, जो भी फैक्ट्स हम यूज़ करने वाले हैं, इसको ये Hypothesis एक्सप्लेन करना चाहिए, यानी कि इस Hypothesis के यूज़ के साथ हम फैक्ट्स को समझ भी सके। अब देखते हैं Hypothesis testing. जब भी हम Hypothesis को टेस्ट करते हैं तो एक पॉपुलेशन का यूज़ करते हैं। पॉपुलेशन यानी कि किसी भी लोग या फिर कोई भी एक सिचुएशन के ऊपर हम ये चीज़ को टेस्ट करते हैं, खासकर हम कुछ लोगों के ऊपर इसको टेस्ट करते हैं। अब इस Hypothesis testing के कुछ स्टेप्स हैं। पहले हमें एक Hypothesis को फॉर्मुलेट करना चाहिए, जहां पर हमने अभी देखा है कि क्या-क्या गुड कैरेक्टरिस्टिक्स होने चाहिए एक Hypothesis का। फिर हमें एक अप्रोप्रिएट सिग्निफिकेंस लेवल डिसाइड करना चाहिए, यानी कि सिग्निफिकेंस लेवल यानी कि हमारा एरर हम कितना परसेंट तक गलती कर सकते हैं या फिर या फिर हम कुछ परसेंटेज ले सकते हैं। अगर हमारा प्रॉब्लम इतना परसेंट तक हुआ तब तब भी ये सही है, हम लगभग 5% सिग्निफिकेंस ले, लेवल लेकर चलते हैं। फिर हम एक टेस्ट क्राइटेरिया सिलेक्ट करते हैं, यानी कि कौन सा क्राइटेरिया यूज करके हम टेस्ट करेंगे। फिर हम कैलकुलेशंस करते हैं और आखिर में हम डिसीजन देते हैं, यानी कि डिसीजन मेकिंग प्रोसेस होता है आखिर में। अब ये जो Hypothesis है इसके रिगार्डिंग हमने अभी तक बहुत बार डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स स्टडी कर लिए हैं। बहुत बार मैंने बोल दिया है कि डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट वेरिएबल, लेकिन ये दोनों वेरिएबल एक्चुअली में होता क्या है। हम जब भी कोई रिसर्च कंडक्ट करते हैं तो हमारे पास दो तरीके का वेरिएबल्स होते हैं, एक होता है डिपेंडेंट वेरिएबल और दूसरा होता है इंडिपेंडेंट वेरिएबल। इंडिपेंडेंट वेरिएबल जो है ये एक ऐसा वेरिएबल है जो रिसर्चर खुद कंट्रोल करता है और मैनिपुलेट करता है, और डिपेंडेंट वेरिएबल जो है वो हमारा रिसर्चर का रिसर्च का आउटकम होता है। अब एक एग्जाम्पल के द्वारा इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट वेरिएबल्स को समझने की कोशिश करते हैं। अब हमारा एक एक्सपेरिमेंट है जहां पर हम चेक करने वाले हैं कि does room temperature affect test scores, यानी कि अगर कोई भी एग्जाम हो रहा है वहां पर जो रूम टेम्परेचर है या तो वो क्या टेस्ट स्कोर्स के साथ रिलेटेड है कि नहीं है। यहाँ पर दो तरीके का वेरिएबल है हमारा, यहाँ पर हमारा रूम टेम्परेचर है और दूसरा है हमारा टेस्ट स्कोर। जो रूम टेम्परेचर है ये बेसिकली है हमारा इंडिपेंडेंट वेरिएबल और जो टेस्ट स्कोर्स है वो है डिपेंडेंट वेरिएबल। अब ये इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट वेरिएबल क्यों है, थोड़ा ध्यान से देखिएगा। जब हम टेम्परेचर की बात कर रहे हैं तो टेम्परेचर को हम स्टडी नहीं कर रहे हैं, हम स्टडी कर रहे हैं टेस्ट स्कोर को। यहाँ पर इंडिपेंडेंट वेरिएबल को हम सिर्फ बढ़ाएंगे या फिर घटाएंगे, यानी कि इसको हम मेजर नहीं कर रहे, ये सिर्फ हम बढ़ाएंगे घटाएंगे, इस इसको हम मैनिपुलेट करेंगे। ये हमारा कारण है टेस्ट स्कोर्स का। इसका साथ कोई रिलेशन है क्या हमारा टेस्ट स्कोर्स के, ये हम चेक कर रहे हैं। इस वजह से जो टेम्परेचर है ये इंडिपेंडेंट वेरिएबल है, यानी कि इसको हम स्टडी नहीं कर रहे हैं, ये इसको हम मैनिपुलेट कर रहे हैं, इसको हम बढ़ा रहे हैं घटा रहे हैं, लेकिन चेक इसको नहीं कर रहे हैं। हम जो चेक कर रहे हैं वो होगा हमारा डिपेंडेंट वेरिएबल, यानी कि हमारा टेस्ट स्कोर्स जो है उसको हम मेजर कर रहे हैं। ये है हमारा टेम्परेचर के वजह से जो भी इफेक्ट होगा ये है, ये दिखा दे दिखाया जाएगा टेस्ट स्कोर के ऊपर। यानी कि यहाँ पर इंडिपेंडेंट वेरिएबल है टेम्परेचर जिसको हम मैनिपुलेट करते हैं, और डिपेंडेंट वेरिएबल है हमारा टेस्ट स्कोर जिसको हम मेजर करते हैं। अब हम रिसर्च के द्वारा देखेंगे कि हमारा ये जो दो वेरिएबल्स है इन दोनों के बीच में कोई रिलेशन है कि नहीं है। अब यहाँ पर जब हम रिलेशन की बात करते हैं तब हमारा आता है दो तरीके का hypothesis, null and alternative hypothesis. जब भी हम रिसर्च कंडक्ट करते हैं तो हम Hypothesis सिर्फ एक नहीं लेते हैं, हम दो Hypothesis को लेकर एक साथ चलते हैं। एक है हमारा Null hypothesis और दूसरा है Alternative Hypothesis. यहाँ पर दो लिया जाता है क्योंकि अगर एक रिजेक्ट हो जाए तो दूसरा ऑटोमेटिकली हमारा एक्सेप्ट हो जाता है। यानी कि यहाँ पर हम जो भी रिसर्च करेंगे हमारे पास रिजल्ट कुछ ना कुछ ज़रूर आएगा, एक नहीं तो दूसरा ज़रूर आएगा। इस वजह से दो तरीके का Hypothesis लिया जाता है, एक है Null hypothesis, दूसरा है Alternative Hypothesis. Null hypothesis में हम देखते हैं Null hypothesis में हम देखते हैं कि जो भी हमने वेरिएबल्स लिए हैं उनके बीच में कोई अगर रिलेशनशिप ना हो तो उसको कहा जाता है Null hypothesis. यानी कि हमने जो अब एग्जाम्पल देखा है कि हमारा टेस्ट स्कोर के साथ टेम्परेचर का कोई रिलेशन है कि नहीं है। यहाँ पर हम जब Null hypothesis पकड़ेंगे तो हमेशा देख लेते हैं इन दोनों के बीच में कोई रिलेशन नहीं है, यानी कि हम हमारा जो Null hypothesis है वो होगा कि टेस्ट स्कोर के साथ रूम टेम्परेचर का कोई कनेक्शन नहीं है।
और Null hypothesis को हम एच ज़ीरो के द्वारा समझाते हैं, डेजिग्नेट करते हैं। फिर है हमारा Alternative Hypothesis. अब Alternative Hypothesis में हम जो भी दो वेरिएबल्स है, इन दोनों के बीच में जो रिलेशन है इसको एक्सेप्ट करते हैं, यानी कि हम Alternative Hypothesis में पकड़ते हैं कि ये जो डिपेंडेंट वेरिएबल और इंडिपेंडेंट वेरिएबल, यानी कि रूम टेम्परेचर और हमारा जो टेस्ट रिजल्ट, इस दोनों में रिलेशन है। यानी कि अगर हमारा लास्ट में आखिर में जाकर अगर हम रिसर्च ख़त्म करेंगे तो हमें कोई ना कोई रिजल्ट ज़रूर मिलेगा। अब देखते हैं type 1 and type 2 error. हम जब भी Hypothesis को मेज़र करते हैं, यानी फिर Hypothesis को टेस्ट करते हैं, तब हमसे गलती भी हो सकती है, इसी, इसी को एरर कहा जाता है। अब हम जब भी Hypothesis टेस्ट करते हैं तो हमारे पास दो तरीके का Errors है। पहला होता है Type 1 error, दूसरा है Type 2 error. अब एक चीज़ याद रखना, जब भी हम टेस्ट करते हैं Hypothesis को, हमेशा Null hypothesis को ही टेस्ट करते हैं, कभी भी हम Alternative Hypothesis को टेस्ट नहीं करते हैं। अब यहाँ पर एक डायग्राम है, इस डायग्राम के द्वारा आप लोग ये दोनों एरर को अच्छी तरीके से समझ सकोगे। हम जब भी टेस्ट करते हैं तो हमेशा Null hypothesis को ही टेस्ट करते हैं। यहाँ पर इसका दो तरीके का रिजल्ट हो सकता है, या तो Null hypothesis सही होता, हो सकता है ट्रू, या फिर फॉल्स हो सकता है। अब इस ही रिजल्ट को ट्रू या फिर फॉल्स, इन दोनों को हम रिजेक्ट भी कर सकते हैं और या फिर हम इसको एक्सेप्ट भी कर सकते हैं। अब जब हमारा Null hypothesis ट्रू रहा, यानी कि ये सही है, इसका रिजल्ट सही है, अगर इसको हमने इसका रिजल्ट सही होने के बावजूद अगर हम इसको रिजेक्ट कर देते हैं तो ये हो जाएगा हमारा Type 1 error, जिसको हम फॉल्स पॉजिटिव कहते हैं और इसको हम अल्फा के द्वारा डिनोट करते हैं। फिर हमारा दूसरे तरीके का जो एरर है, अगर हमारा Hypothesis फॉल्स रहा यानी कि गलत रहा, लेकिन फिर भी हमने इसको एक्सेप्ट कर लिया, तो इसको कहा जाएगा Type 2 error, इसको कहा जाता है फॉल्स नेगेटिव, इसको हम बीटा के द्वारा डिनोट करते हैं। अब आप लोग एक चीज याद रखना कि हमारा जो Type 1 error और Type 2 error है, इसमें से जो डेंजरस है वो है हमारा type 1 error. Type 1 error is more dangerous than type 2 error. अब ये बेसिकली होता क्यों है, अगर हमें किसी भी एक इंसान को सज़ा देनी है, तो अगर कोई भी अच्छा इंसान हो, अगर उसने इनोसेंट पर्सन हो कोई, अगर हमने उसको सज़ा दे दी तो वो हो जाएगा हमारा Type 1 error. यानी कि ये बहुत ही एक डेंजरस बात है जहां पर हमने एक अच्छे इंसान को, भले इंसान को सज़ा दे दी। और Type 2 error में हो जाएगा कि हमारा कोई भी एक गलत इंसान है, बुरा इंसान है, लेकिन उसको हमने सज़ा नहीं दी, यानी कि छोड़ दिया, तो ये हो जाएगा Type 2 error. इसलिए type 1 error type 2 error से बहुत ज़्यादा डेंजरस होता है। तो आशा करता हूं आज का ये क्लास आप लोगों को पसंद आया है। अगर क्लास पसंद आए है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना, क्योंकि शेयरिंग is caring. मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक अच्छे रहिए, स्वस्थ रहिए और लोगों में प्यार बांटते रहिए। जय हिंद।